ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपको दो लोग यहाँ पे मिलेंगे, एक लोक आपको यहाँ पे मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली ध्यान दोगे तो ये जो हमारी पहले नंबर की गाड़ी है ये बहुत तेजी से घूम रही है।
नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, Technical jugaad Hindi चैनल की एक नई video में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है राज और आज की video के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास यहाँ पे काफ़ी सारी डिस्को लाइट की motor है। तो आज की video के अंदर मैं आपको इन्हीं motor के बारे में फुल डिटेल से बताने वाला हूं कि ये motor हमारे कितने वोल्टेज पे काम करती है, कितने रुपए की market में मिलती है। तो ये सारी जानकारी मैं आज की video के अंदर आपको फुल डिटेल से देने वाला हूं। तो video को भाई आप शुरू से एंड तक देखें और video को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये video पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक करें, अदरवाइज video को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय ना गवाते हुए video कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो हमारी डिस्को लाइट की motor होती है ये कितने वोल्टेज पे हमारी काम करती है। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस motor को आप तीन वोल्टेज से लेकर चार वोल्टेज तक की बैटरी से बड़े आराम से यूज कर सकते हो, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अगर आप चार वोल्टेज से ज़्यादा इसको सप्लाई देते हो तो ये motor चलेगी तो लेकिन जल्दी ख़राब हो जाएगी। तो ये आपको ध्यान में रखना है, आप इसे तीन से चार वोल्टेज तक के बीच में ही सप्लाई दें। अब यहाँ पे क्या है कि काफ़ी सारे लोगों की मोटरों के अंदर प्रॉब्लम क्या आती है कि ये motor हमारी धीरे धीरे घूमने लगती है या रुक रुक के काम करती है या फिर बिल्कुल भी काम नहीं करती। तो उस कंडीशन में आप अपनी motor को अपने घर पे ही रिपेयर कर सकते हो। वो देखिए किस तरीके से करना है। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, ये बाकी की motor को ना मैं साइड में कर दूँ क्योंकि कैमरा इस पर फोकस कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको साइड में कर दिया है। तो अब देखिए इसके अंदर पूरा डिटेल से आपको दिखाई देगा। तो आपको क्या करना है, अगर आपकी motor रुक रुक के या धीरे धीरे या बिल्कुल भी नहीं चल रही तो इस motor के अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपको लोक मिलेंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपको दो लोक यहाँ पे मिलेंगे, एक लोक आपको यहाँ पे मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली इस लोक को खोलना है। लोक को खोलने के लिए यहाँ पे हम ओपनर का यूज करेंगे, आप किसी पतले पेचकस का भी यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले वाला जो लोक हम खोलेंगे इस साइड का खोलेंगे जहाँ पे हमारा एक लोक अलग से लगा हुआ है, यहाँ पे हमारे दो लोक लगे हुए हैं। तो सबसे पहले हमें इस लोक को खोलना है। तो हम इस तरीके से इसको ऐसे उठाएंगे तो यहाँ से देखिए बड़े आराम से खुल गया है। उसके बाद हमें यहाँ से इसको करना है। ये देखिए इस तरीके से हम इसको ऊपर की तरफ उठाएंगे, ये देखिए। तो इस तरीके से जब आप तरीके से खोलोगे तो ये motor हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से खुल जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस motor के अंदर हमारी काफ़ी सारी गराड़ी लगी होती है, जैसे कि इसके अंदर हमारी एक गराड़ी लगी है, यहाँ पे हमारी चार गराड़ी लगी है। तो हमें क्या करना है कि कई बार क्या होता है कि जब हम इस motor को काफ़ी दिन के बाद यूज करते हैं या बल्ब के अंदर हम बल्ब को काफ़ी दिन बाद यूज करते हैं तो ये motor ना पड़े पड़े ऐसे जाम हो जाती है। तो इसके लिए आप क्या करोगे, इसके अंदर आपको सबसे पहले ये जो इसके अंदर गराड़ी है इनको एक एक करके निकाल लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम इन गराड़ी को निकालेंगे।
ये एक एक करके आपको बड़े आराम से इसको निकालना है। ये देखिए एक गराड़ी हमारी निकल गई, इसको हम रखते हैं नीचे। उसी तरीके से हम दूसरी को निकालेंगे। ये देखिए इस तरीके से बड़े आराम से ये चीजें सारी निकल जाएंगी। और उसके बाद ये देखिए हमारी तीसरी गराड़ी है, इसको हम निकाल लेंगे। ये तो अब देखिए ये जो हमारी चौथी गराड़ी है ये हमारी बाहर नहीं निकलेगी। तो आपको क्या करना है, जब आपकी मोटर रुक रुक के या जाम चलती हो तो आपको ऐसे उंगली से ऐसे इसको घुमाना है इस तरीके से। आप 10-15 बार इस तरीके से घुमा दें और 10-15 बार इस तरीके से घुमा दें। ये देखिए इस तरीके से आपको इसको घुमा लेना है। ये देखिए जब आप इस तरीके से इसको घुमाओगे ना तो ये जो अंदर से जाम हो चुकी है वो हमारी मोटर ठीक से काम करने लगेगी। ये देखिए इस तरीके से जब आपने घुमाया इसको, अब घुमाने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना, दोबारा से जो गराड़ी जिस जगह पे लगी हुई थी उसी जगह पे आपको इसे दोबारा से फिट कर देना है। अब ये चीज़ आपको खास करके ध्यान रखना है कि जो गराड़ी जहाँ पे थी उसी जगह पे लगाना है, तभी ये मोटर हमारी दोबारा से काम करेगी। तो ये चीज़ आपको खोलते समय ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमारी सबसे पहले वाली गराड़ी थी ये वाली हमारी थी, तो इसको हम यहाँ पे इस तरीके से लगाएंगे। ये हमारी यहाँ पे लग गई है। उसके बाद ये देखिए इस गराड़ी को लगाना है और इसको लगाना बिल्कुल आसान है। आपको इस तरीके से इसको डालना है बीच में और ये देखिए बड़े आराम से ये दोबारा से अपनी जगह पे फिट हो चुकी है। तो उसके बाद हमें इस गराड़ी को लगाना है। ये देखिए इसको भी हम उसी तरीके से लगाएंगे, इसको इस तरीके से स्पिन पे डालेंगे और ये अपनी जगह पे यहाँ पे फिट हो चुका है। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको दोबारा से अपनी गराड़ी को डाल लेना है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको पैक नहीं करेंगे, सबसे पहले इसको हम अलग से सप्लाई देके चेक करेंगे और आप भी देख लो कि किस तरीके से ये जो हमारा इसका गियर बॉक्स होता है ये किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ये मेरा टेस्टिंग डिवाइस है, तो इससे मैं इसको सप्लाई दूंगा मोटर को। तो सबसे पहले मैं इस वायर को छील लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको इसके चेक कराता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने वायर को छील लिया है, इसको मैं प्लस वाली वायर को प्लस के साथ में जोड़ रहा हूँ और ये जो माइनस वाली वायर है इसको मैं माइनस के साथ यहाँ पे जोड़ रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैंने इसको सप्लाई दी तो ये मोटर हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। ये देखिए मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से चारों की चारों गराड़ी हमारी काम कर रही है। अब ये जो बॉक्स होता है ना, इसको गियर बॉक्स बोलते हैं। ये क्या करता है कि मोटर की स्पीड को कम करने का काम करता है। जैसे कि अगर आप ध्यान दोगे तो ये जो हमारी पहले नंबर की गराड़ी है ये बहुत तेजी से घूम रही है। उसके बाद ये जो दूसरे नंबर की गराड़ी है इसकी स्पीड थोड़ी सी कम हो गई है। यहाँ पे जो तीसरे नंबर की है इसने इसकी स्पीड को और कम कर दिया है और चौथे नंबर की जो गराड़ी है वो और भी धीरे धीरे घूम रही है। उसके बाद जब हम ये पांचवें नंबर की गराड़ी को इसके अंदर लगाएंगे तो ये और भी धीरे धीरे घूमेगी। तो इस तरीके से ये जो इतनी सारी गराड़ी लगाई गई है इसके अंदर, ये सारी मिलके हमारी मोटर की स्पीड को कम करती हैं। तो इसका यही मेन काम होता है। तो अब देखिए हमें इसको भी इसके अंदर लगाना है, तो सबसे पहले हम यहाँ से इसको सप्लाई को बंद कर लेते हैं और यहाँ से वायर को हटा देते हैं। तो देखिए अब इसको लगाते समय आपको क्या ध्यान रखना है कि ये जो हमारे लॉक है ना, इसको पहले से आप देख लो कि कौन किस साइड में रहेगा। तो जैसे कि हमारा सिंगल लॉक हमारा इस साइड में है तो हमें इसको इसी साइड में रखना है और बाकी के दो लॉक हमारे इसी साइड में है, तो हमें इस गराड़ी को इस तरीके से डालना है। आप देख लो इस तरीके से हम डालेंगे तो यहाँ पे अपनी जगह पे फिट हो गया और उसके बाद इसको इस तरीके से रखेंगे और यहाँ से इसको प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे ये आप देख सकते हो कि कितने बढ़िया तरीके से ये मोटर हमारी उसी तरीके से पैक हो चुकी है। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि जब आप तरीके से काम करोगे ना तो ये बिल्कुल अच्छे तरीके से पैक भी हो जाएगी और आपकी मोटर रिपेयर भी हो जाएगी। अब देखिए मैं इसको दोबारा से सप्लाई दे के आपको दिखाता हूँ कि ये देखिए किस तरीके से हमारी जो मोटर है ये काम करेगी। यहाँ पे मैंने इसको प्लस में जोड़ दिया, यहाँ पे मैंने माइनस से जोड़ दिया। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने बटन को ऑन करा तो ये जो हमारी मोटर है और भी धीरे धीरे घूम रही है। ये देखिए मैं इसके ऊपर टेप लगा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से पता चले। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मोटर बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। तो आपने देख लिया कि किस तरीके से ये जो मोटर है हमारी काम करती है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें तो मैंने आपको बता दी। तो चलिए फाइनली अब मैं आपको इस मोटर का प्राइस भी बता दूं कि मुझे यहाँ की लोकल market में ये जो मोटर है कितने रुपए पर पीस के हिसाब से मिली है। तो, तो ये जो मोटर मुझे मिली है यहाँ की market में, ये मुझे बीस रुपये पर पीस के हिसाब से मिली है। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि अगर आपके लोकल market में ये डिस्को लाइट की मोटर मिल रही है तो कितने रुपए पर पीस के हिसाब से मिल रही है, ये चीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो Umeed Karta Hu Ki Aapko हमारी ये video पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी ये video पसंद आई हो तो video को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए topic साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।